सिर्फ ये एक चीज़ अपने बालों में लगा ली तो बालों की काया पलट जाएगी। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ayurvedke healthandbeautysecret में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही बेहतरीन से रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जो कि आपके बालों के dandruff, ड्राइनेस, फ्रिजनेस को दूर कर देता है, बालों को सॉफ्ट शाइनी बनाता है, बालों की लगभग सारी प्रॉब्लम को दूर कर देता है। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होगा। इस मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियो से नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। सो गाइस, चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस जी, इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है दही। दही में विटामिन सी, प्रोटीन, वसा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। साथ ही इसमें अमीनो एसिड होता है, फैटी एसिड होता है, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे बालों के ड्राइनेस, फ्रिजनेस को दूर करते हैं, बालों को सॉफ्ट करते हैं, मॉइस्चराइज करते हैं, hairfall को कंट्रोल करता है। साथ ही साथ ये हमारे बालों के थिकनेस और ग्रोथ को इम्प्रूव करता है, सर का dandruff जैसी प्रॉब्लम को जड़ से दूर कर देता है, बालों को बहुत ही चमकदार और स्वस्थ बनाता है। तो मैंने यहाँ पर चार से पाँच चम्मच दही ले लिया है। आप कोई भी दही ले सकते हो। अगर आप घर का बना हुआ दही लेते हो तो बहुत ज़्यादा बेहतरीन होता है, क्योंकि उसमें वसा प्रचुर मात्रा में होता है, साथ ही प्रोटीन की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि प्रोटीन और वसा की हमारे बालों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जो भी लोग अपने बालों में रेगुलर शैम्पू करते रहते हैं लेकिन वह अपने बालों में तेल लगाना पसंद नहीं करते हैं और उनके पास hairpack लगाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं रहता है, वह सिर्फ प्लेन दही भी अपने बालों में लगाते हैं तो उनके बालों के ड्राइनेस, फ्रिजनेस की जो प्रॉब्लम है, hairfall की और dandruff की जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल दूर हो जाती है। बाल हमेशा स्वस्थ, लंबे, घने, चमकदार बने रहते हैं, उन्हें कोई और रेमेडी यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आज की रेमेडी उन लोगों के लिए है जो ज़्यादा तामझाम नहीं करना चाहते हैं, रेमेडी का यूज करके अपने बालों की सारी प्रॉब्लम से छुटकारा चाहते हैं।
सिर्फ एक
साथ ही दही हमारे बालों को असमय सफ़ेद होने से भी रोकता है, क्योंकि इसमें बहुत अच्छी मात्रा में जो हमारे बालों और स्कैल्प की सारी कमियों को दूर करते हैं, पूरी तरह से उन्हें पोषण देते हैं। तो अगर आपके सर में dandruff है तो आप, आप सिर्फ प्लेन दही अपने बालों में आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर dandruff की प्रॉब्लम है, अगर आपके सर में dandruff बहुत ज़्यादा है तो आप यहाँ पर एक लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो। एक से दो चम्मच लेमन जूस या फिर हाफ लेमन या पूरा एक लेमन आप इसमें स्क्वीज कर सकते हो, तो आपके dandruff की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी और आपके बालों की अच्छी कंडीशनिंग भी हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर आधा लेमन डाल दिया है, क्योंकि लेमन में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारे सर के dandruff को और हमारे स्कैल्प के फंगल इन्फेक्शन को दूर करने में बहुत मदद करता है। साथ ही हमारे बालों को चमकदार भी बनाता है और दही के साथ मिलकर ये हमारे hairfall को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा गाइस, अगर आपके सर में dandruff के साथ साथ आपको hairfall भी हो रहा है तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ ऑलिव ऑयल, तो आपको भी इसमें ऑलिव ऑयल ऐड कर लेना है। अगर ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल या फिर कोई भी ऑयल जो आप अपने बालों में लगाते हैं वो तेल आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपने बालों में सरसों का तेल इस्तेमाल करते हैं तो आप यहाँ पर एक से दो चम्मच सरसों का तेल भी ऐड कर सकते हैं। इससे आपके बाल बहुत ही ग्लासी हो जाते हैं, शाइनी हो जाते हैं।
तो फ्रेंड ये बन गया एक बहुत ही बेहतरीन सा hairmask जो कि आपके hairfall और dandruff जैसी प्रॉब्लम को बिल्कुल दूर कर, बालों के ड्राइनेस फ्रिजनेस को दूर कर बहुत सॉफ्ट शाइनी और हेल्दी बनाता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है आपके बालों को, आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है। साथ ही अगर आपके बाल बीच बीच से टूट रहे हैं या फिर आपके बाल पूरी तरह से डैमेज हो गए हैं तो ये आपके बालों को रिपेयर करने में भी मदद करता है। तो फ्रेंड अगर आप सिर्फ प्लेन दही भी अगर अपने बालों में लगाते हो तो आपके बालों को सारा पोषण मिलता है और आपके बाल हमेशा हेल्दी रहते हैं। और फ्रेंड अगर आप घर का दही यूज करते हैं तो घर का जो दही होता है उसमें फ़ैट होता है, यानी कि वसा, यानी कि जो घी होता है आ, उसकी मात्रा दही में होती है। तो इससे आपके बालों की जो तेल की कमी है उसे पूरा करने में मदद मिलती है। हफ्ते में कम से कम एक बार आप अपने बालों में दही यानी कर्ड का इस्तेमाल ज़रूर करें। और बेहतर होगा अगर आप घर का बना हुआ दही यूज़ करते हैं तो आपके बालों के लिए तो वरदान का काम करता है। और ये आपके बालों का समय सफ़ेद होने से भी रोकता है, यानी कि समय से पहले आपके बाल सफ़ेद नहीं होते, लंबे समय तक काले, लंबे, घने और चमकदार बने रहते हैं। तो ये मास्क हमारा बनकर रेडी हो गया गाइस। चलिए जान लेते हैं इसको कब और कैसे लगाना है। सो गाइस जो भी लोग अपने बालों में बिल्कुल ऑयल नहीं लगाते, को बिल्कुल hairpack नहीं लगाते हैं, तो उन्हें इस मास्क को ज़रूर अप्लाई करना है। हफ्ते में कम से कम एक बार आप कर्ड को अपने बालों में ज़रूर अप्लाई करें। और अगर आपके सर में dandruff है, hairfall है जैसी प्रॉब्लम है तो आप इसमें ऑयल और लेमन भी ऐड कर सकते हैं। ये आपके सर, ये आपके स्कैल्प के dandruff को दूर करने के साथ साथ hairfall को भी कंट्रोल करके बालों को हेल्दी, शाइनी और सिल्की बनाएगा। तो इसको आपको हफ्ते में कम से कम एक बार ज़रूर अप्लाई करना है। और अगर आप hairpack या ऑयल यूज करते हैं तो भी आप इसको अपने बालों में ज़रूर अप्लाई करें। ये आपके बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी और शाइनी बनाएगा। सो गाइस चलिए एप्लीकेशन देख लेते हैं कि इसको हमें कैसे अपने बालों में अप्लाई करना है। सबसे पहले फ्रेंड आपके स्कैल्प बिल्कुल अच्छे से क्लीन होने चाहिए। गंदे चिपचिपे स्कैल्प पर इस मास्क को आपको नहीं लगाना है, क्योंकि अगर गंदे चिपचिपे स्कैल्प पर आप इस मास्क या पैक को लगाते हो तो आपको कोई बेनिफिट नहीं मिल पाता है। और अगर आपके बालों में थोड़ा बहुत ऑयल लगा है तो भी आप इस hairpack को लगा सकते हो। तो फ्रेंड इसको आपको अपने स्कैल्प में अच्छे से मांग कर करके लगाना है। अगर आपके सर में dandruff है तो आप इसको मसाज ज़रूर करें। इसे स्कैल्प में लगाकर हल्की सी मसाज करें। उसके बाद पूरे स्कैल्प से लेकर पूरे हेयर लेंथ पर आप इसको अपने बालों में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद इसको कम से कम आधे घंटे के लिए अपने बालों में ज़रूर छोड़ें। और गर्मियों में पैक जल्दी से सूख जाते हैं तो आप इसको कम से कम आधे घंटे ज़रूर रखिए। और अगर आप किसी और मौसम में लगा रहे हैं तो आप इस पैक को कम से कम एक घंटे अपने बालों में ज़रूर लगा कर रखिए। आधे घंटे से एक घंटे तक इसको आपको अपने बालों में लगाना है, लगा कर रखना है। उसके बाद आप चाहें सादे पानी से अपने बालों को धुल दें या फिर कोई माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश कर दें। इससे गाइस अगर आप हफ्ते में एक, एक बार या दो बार इस hairmask को यूज करते हैं तो आप देखेंगे आपके सर का dandruff बिल्कुल दूर हो जाता है। साथ ही आपका hairfall कंट्रोल होने लगता है, आपके बाल स्वस्थ हो जाते हैं, बालों के झड़ने टूटने की जो प्रॉब्लम है वो भी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाती है। आपके बाल बहुत हेल्दी, शाइनी और स्वस्थ हो जाते हैं। सो गाइस, ये थी हमारी आज की यूज़फुल वीडियो। मैं इसके अलावा मेरे चैनल पर hairgrowth से रिलेटेड बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोस मिल जाती हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहें और इस तरह की यूज़फुल वीडियोज़ आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं फ्रेंड फैमिली के साथ। सो गाइज, आपकी कोई भी राय है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks watching, take care, bye bye.